नाइन टीवी नूस को स्वागतम हिलाल की कोई इतला बेतज्दीख नहीं बुरी बिनाबरी खाजिय शेहर ने इस बात का इलान किया कि कल ने बरोज जुम्राद तीस रमजान और मुबारक होंगी और तहते अखकाम इशराया जुम्ह को तीद होगी और आईद का दिन तो नबी खरी शल्लालाई अलिही शल्म की जानिव से सारी उम्मत के लिए एक तुफ़ा है जो के ऐलान है आप सल्लालाई अलिहीं ने बेस दावाए किराम से इशाद फर्माया कि तीद तुम्हारे लिए बहतर दिन है जाहिलियत में जो तुमारे खुष्यों के तहवारों के दिन थे उस से कहीं ये दो दिन एक एक तुमारे लिए बहतर है इसमें ल्ला सुभाना हुट ताला नमारे जुनाहों को मौाप फर्माता है चुनाचे हदिश शरीफ में आया है जीद के दिन खंदा जब ल्ला सुभानाचे की वजूर्द नमाज शुगाने के तौर पर नमाज यूद अदा करता है सारे बंदगाने खुदा लुदार मौरत की नियमत मिले पर इस पर जब शुगाना अदा करते हूं तो ल्ला सुभानाचे की रिखना जोश में आती है और अल्ला ताला परिश्का को गवाह रखकर कहता है तुम गवाह रहना मैं अपने बंदों को मख़ दिया अंजिसके कि आपने घरों को पहुंचा घरों को जाने से पहले अल्ला सुभानाचे को अद्टों को अदा करता है जो भी अदा करें जो साहब निसा जिस पर जकात है जिस पर सदक फित्र भी है तो ईद के दिन की जो अहमतरीन अबादत है जो नमाज आईद को जाने से पहले सदक फित्र है अगर अनाच के शकल में दे रहा है यहूं वगरा तो सवा किलो दे जिसको अरभी में निस्व साह कहते है सवा किलो दे यह किश्मिश है या और खजूर है यह जीज़ें अगर दे रहा है तो उड़ाई किलो जिसको एक साह कहते है तक फित्र हनफी के इतिवार से साह इराखी का इतिवार किया गया है निस्व साह सवा किलो और एक साथ धाई कीलो तो ये तरीखे से भी अंजाम दे सकते हैं और फिक हनफी में एक बात ये है सदखाय फित्र हमेशा वाजिब अदा रहता है किसी वज़े से वो कबले नमाज आई अदा नहीं किया तो आई के बाद भी अदा कर सकता है और किसी वज़े से ये ये बाद भी अदा नहीं क kicking तो सारी उमर उसके जिम्मे वाजिब ढ़ी आदा रहता है जब भी पही अदा करे वो अदा हो जाता है वैसे तो उसका वुक्त चुरू होता है नमाज आईद के दिन आईद के दिन फजर की नमाज का सुरज तुलू होने के बाद से सुरज बुलंद होने के बाद से चुरू होता है लेकिन आप उस से पहले भी दे सकते हैं रमजाल मुबारक में भी उसकी अदाईगी मुम्किन है ताखिर से भी मुम्किन है तखदीम भी मुम्किन है इवादातِ मालिया में लिखे हनफी का एक खास वस्फ है खास तरीका है जो उसको कबलस वक्त भी अदा किया जा सकता है तो मेरेहाल सदकाय फितर हमेशा वाजिब अदा रहेगा सदकाय फितर से दूसरे गुराबा, मसाकीन, महताज को हमारी आईद की खुशियों में शामिल करना ये इसलाम का मकसद है अद्ध अद्ध पर लुक्त भी हमने किया है उसके हबीब अद्ध की मसर्ते और आईद की खुशियों से हम सब को बाला माल विख जाए और हम सब के गुनाहों को महाफ़्त पर्माए और जमीनी आस्मानी बनाहों से हमारी विपाज़त पर्माए अला खीरी खिलकिंग, वा मतास को दिए